प्लीज, आज एक प्रामिस करो कि टेंशन कोई भी हो, सल्यूशन है, कहीं ना कहीं उसका सल्यूशन है और वो सल्यूशन आत्माहत्य बिलकुल नहीं है, कभी नहीं है, किसी हालत में नहीं है। देखो मैं कितना भी ग्यान देदू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज है। चाहे कोई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में एक बार इमेजन करो अपने माबाप की हालत अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिए, खुद कुशी कर लिए, शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा। एकदम डारिक बोलू दिल से बोलू, मेरा पहला नाशनल अवार्ड जो मुझे आज हमारे आदरनी राश्टर पती जी के हातों से मिलेगा, मैं बता नहीं सकता कि कितनी खुशी हो रही है। आपको बता है जिस दिन इस नाशनल अवार्ड की अनाउस्मेंट हुई थी ना, उस दिन मैं अपनी मां से बात करते हुए अपने बच्पन का एक दिन याद कर रहा था, जिस दिन एक्जाम का रिजल्ट आया था और मेरे मांक्स बिलकुल अच्छे नहीं थे, आप लोगों पताओ करना क्या चाएँ, मैंने का पापा मैं स्पोर्ट्स में मन लगता है मेरा, मैं खेल कूद करना चाहता है, हम खिलाडी बनना चाहता हूं, उन्होंने का ठीक है, फिर उसमें ध्यान दो, हम सपोर्ट करेंगे, साथ में थोड़ी पढ़ाई भी करो, आप बश्रास नही होता कि मेरी स्ट्रेंथ किस चीज़ में है तो आज मैं सोच भी नहीं सकता कि ये नैशनल अवार्ट कभी मेरे हाथ पर उठा हूँ ये अपने लाइफ की कहानी मैं आपको एक वजह से सुना रहा हूँ कुछ दिन पहले अकपार में मैंने पढ़ा था कि एक आयाइटी के में था पढ़ाई के लिए उससे कुछ दिन पहले मुंबई में एक मैनेजमेंट स्टूडेंट ने एक पाइफ स्टा होटल के रूम से चलांग लगा कर अपनी जान दे दी एक्जाम में फेल हो गया था मैं कहीं ये भी पढ़ रहा था कि करीब आठ लाख लोग हर साल वर्ल या फिर रिलेशन्शिप का स्ट्रेस क्यों तुम्हारी जान एक एक एक्जाम के माक्षीर से सस्ती हो गई है नहीं ऐसा क्या पढ़ा ही कर रहे हो इससे तो देश के लिए सरहत पे जाके जान लगा दो दाव पे चाहे कोई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में ए एक बार इमेजिन करो अपने माबाप की हालत अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिए खुद कुशी कर लिए शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा मान लिया कि आपका स्ट्रेस बहुत बड़ा है पर इतने हलके में मत लो अपनी लाइफ को यार आपको पैदा करने वालों को जिन्दगी का सबसे बड़ा दुख दे के मत जाओ और पेरेंट से भी यही कहूंगा यही पूछना चाहूंगा कि कहां गया वो जमाना जब आप लोग अपने बच्चों के साथ डिनर टेबल पे बैटके बाते किया करते थे पूशा करते थी कि कैसा चल रहा है आपके दोस्त कैसे है पढ़ाई कैसी चल रही है आज आपका बच्चा आपको अपना स्ट्रेस कैसे बताएगा जब आप भी अपने फोन में आखे गार के बैठे हो और आपका बच्चा भी फेस्बुक पे फ्रेंड्स डून रहा है ऐसा क्यूं होता है कि जब बच्चे को हाथ पाउं पे चोट लगती है तो आप फट से डॉक्टर को भुला लेते हो लेकिन अगर उसे दिमाग में स्ट्रेस हो तो तो हम बस एक लेक्चर जार देते हैं कहते थे बिटा नो थिंक पॉजिटिव बिटा थिंक पॉजिटिव मेंटल हेल्थ के लिए भी डॉक्टर या कांसलर से हेल्प लेना उतना ही ज़रूरी है जितना और किसी तकलीफ के लिए इसमें कोई शरम की बात नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान दे दू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज है कोई स्ट्रेस आए ना तो उसको बोल देना बहुत अच्छा है अपने अंदर घुलना उसको अंदर रखना दबा के रखना बिलकुल नहीं किसी दोस्त को बोल दो या अपने माबाप से शेयर करो मेरे एक फ्रेंड ने उस दिन वाटसाप पे एक बहुत काम की बात फौवर्ट की थी एक हॉस्पिटल की ओपन हार्ट सर्जिरी यूनिट के बाहर एक शेयर लिखा हुआ था मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ महां लिखा हुआ था कि अगर दिल खोल लेते अपने यारों के साथ तो आज खोलना ना पड़ता औजारों के साथ भाया मुझे एक प्रॉमिस करो कि आज प्लीज आज एक प्रॉमिस करो कि टेंशन कोई भी हो solution है कही ना कहीं उसका solution है और वो solution आत्मत्य बिलकुल नहीं है कभी नहीं है किसी हालत में नहीं है अपना ध्यान रखो मिलते हैं फिर तिल देन नेक्स ताइम गुद्बाई जय हम